नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का Rewa INSTITUTE के ऑनलाइन एप्लीकेशन पर। तो दोस्तों, जैसे कल की क्लास पे हम लोगों ने तीन लेक्चर लिया था और उस तीन लेक्चर पे हमने कंप्लीट आपको इतिहास जानने के स्रोत की जो क्लासेस थी उसको कंप्लीट करने का प्रयास किया था। आइए आज हम लेक्चर दो में बात करेंगे दोस्तों, या अपने चैप्टर दो पे बात करेंगे, है ना। चैप्टर दो की ओर चलते हैं और बात करते हैं प्रागैतिहास काल की। ध्यान रखिएगा, इस प्रागैतिहास काल को आप आदिमानव काल के नाम से भी जानेंगे, है ना, क्योंकि आगे आदिमानव की हम बातें करेंगे। तो लेखन के आधार पर या अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से हमने इसको तीन पार्ट में बांटने की कोशिश की है। एक है आपका प्रागैतिहास काल, एक है आपका आद्य इतिहास काल और एक है आपका ऐतिहासिक काल। तो आइए जान लेते हैं कि क्या है प्रागैतिहास काल। देखिए, प्रागैतिहास काल वह काल कहलाता है जब मनुष्य की घटनाओं का कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं प्राप्त हुआ है। क्या है? जब मनुष्य की घटनाओं का कोई भी लिखित साक्ष्य या लिखित विवरण नहीं प्राप्त हुआ है तो ऐसे काल को हम कहेंगे प्रागैतिहास काल। यानी प्रागैतिहास काल में मित्रों लेखन कला का अभाव पूर्णतः पाया गया है। फिर अगला काल जो है उसका हमने नाम दिया है, उसका हमने नाम दिया है आद्य ऐतिहासिक काल। देखिए, आद्य ऐतिहासिक काल में क्या हुआ, विवरण तो मिले हैं, है ना, ग्रंथ तो हमें मिले हैं, लेकिन वो अपठनीय रहे हैं, उनको पढ़ा नहीं जा सका। जो उनकी लिपि थी, जो उनकी स्क्रिप्ट थी, उनको पढ़ा नहीं जा सका। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को कुछ हद तक पढ़ने का प्रयास किया गया है, है ना। फिर जो तीसरा काल रहेगा उसे हम बोलेंगे ऐतिहासिक काल। और ऐतिहासिक काल का मतलब यह इतिहास का वह काल है जब हमारे पास लिखित ग्रंथ भी आ गए और उन ग्रंथ को हम पढ़ भी सकें, है ना। रीडेबल रिटर्न, रिटर्न एविडेंस थे, उनको हमने बढ़िया पढ़ने का प्रयास किया है। जैसे एग्जाम्पल के लिए वैदिक सभ्यता की, है ना, जो अभी चीज़ें थी उनको हमने वैदिक काल से आरंभ मानते हैं कि वैदिक काल से हमने उनको बखूबी पढ़ने का प्रयास किया है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ हम एविडेंस की बात करते हैं, है ना, मानव के इतिहास के कुछ एविडेंस की बात करते हैं। तो ऐसा बताया गया कि जो ज्ञानी मानव है यानी होमोसेपियंस मानव है वो लगभग तीस या चालीस हजार वर्ष पूर्व हुआ, है ना, वो लगभग तीस या चालीस हजार वर्ष पूर्व हुआ। और नंबर दो पे नोट कर लीजिएगा, जो भारत का प्राचीनतम मानव कवि है वो असम से प्राप्त हुआ था, उसका नाम था श्वेत गिबन। अगर भारत में मनुष्य के, मनुष्य के प्रथम प्रमाण की बात करें तो मिला है हमें नर्मदा घाटी से। आपको याद रखना है कि नर्मदा घाटी से ही हमें नर्मदेसिस की प्राप्ति हुई है, है ना। बताएँ कैसे, हथनौरा वगैरह का सब एग्जाम्पल्स आपको देंगे कि हमें वहाँ से क्या मिला है जब आगे की ओर बढ़ेंगे। फिर एक व्यक्ति है रॉबर्ट ब्रूस फुट, है ना, रॉबर्ट ब्रूस फुट बहुत अच्छा इनका योगदान है प्रस्तर युग में, है ना, क्योंकि सबसे पहले अठारह सौ तिरसठ में पल्लवरम नामक जगह पर, है ना, इन्होंने ही पत्थर से बने एक औजार की खोज की, जिसे हम लोग सामान्यतः क्या बोलते हैं, कुल्हाड़ी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिसे हम लोग कुल्हाड़ी बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। प्रथम पुरा पाषाण कलाकृति ये लिखा है पल्लवरम तमिलनाडु में। भारत का अगर हम प्राचीनतम नगर the oldest city of India की बात करें तो वह है मोहनजोदाड़ो, और इसका शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों मृतकों का टीला, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आगे बढ़ते हुए अब हम प्रागैतिहास काल की बात करते हैं, प्री हिस्टोरिक एज की बात करते हैं। तो प्री हिस्टोरिक एज को देखिए हम पाषाण काल पे बांट के पढ़ते हैं, है ना। एक होता है पाषाण काल और एक होता है आपका धातु काल। तो देखिए जब पाषाण काल पे पहुंच रहे हैं अपन, तो पाषाण काल को भी हम कई प्रकार में बांटते हैं। एक है हमारा पूरा पाषाण काल, एक है हमारा मध्य पाषाण काल और एक है हमारा नवपाषाण काल। बोले तो बोले तो दोस्तों पैलियोलिथिक एज, मेसोलिथिक एज और नियोलिथिक एज। तो देखिए पूरा पाषाण काल की बात करते हैं कि पूरा पाषाण काल में क्या-क्या हुआ होगा। तो देखिए अगर हम पूरा पाषाण काल की बात करें तो ये आखेटक या संग्राहक काल बोला गया है, ठीक है। बताया गया कि इस काल का मानव आखेटक यानी शिकारी प्रवृत्ति का तो होता ही था, साथ में खाद्य संग्राहक प्रवृत्ति का भी होता था। और पूरा पाषाण काल में जो मानव का सर्वोपरि लक्ष्य था वो तो पहले यही था कि किस प्रकार से हम अपनी आत्मरक्षा कर लें, है ना, क्योंकि आत्मरक्षा करने के मानव तरीके नहीं जानता था, क्योंकि आदिमानव जंगलों पे रहता था। और इस काल पे क्या होता था कि जो भी, जो भी चीज़ होती थी या कोई शिकार किसी, जैसे शेर अगर हिरण का शिकार कर रहा है तो वह देख रहा है किस प्रकार से शिकार करते समय यह उसी का मांस भक्षण कर रहा था, है ना। तो जैसे देखता था कि शेर शिकार को खा रहा है, वैसे ही आदिमानव देखकर भक्षण करने लगा। यानी पूरा पा-, पा-, पाषाण काल का जो समय है, इस काल का मानव ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं, बिल्कुल पढ़ा लिखा तो होता ही नहीं था, निरक्षर प्रवृत्ति का हुआ करता था, है ना। तो किसी भी प्रकार की चीज़ों को इतना जल्दी ये नहीं समझ पाता था, ठीक है। तो पूरा पाषाण काल दोस्तों आप लोग जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं। अगर हम पूरा पाषाण काल की बात करें तो एक क्वेश्चन आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं कि जो महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र के बोरी नामक जगह से विश्लेषण किया गया है, है ना। कहाँ से? महाराष्ट्र के बोरी नामक जगह से विश्लेषण किया गया है और ऐसा बताया गया है कि भारतीय उपमहाद्वीप पर 14 लाख वर्ष पूर्व, कितने लाख? भारतीय महाद्वीप पर 14 लाख वर्ष पूर्व जो ये है मानव का अस्तित्व है, ऐसा माना जा रहा है, है ना। कहाँ से? महाराष्ट्र के बोरी नामक जगह से। चलिए फिर और आगे बढ़ते हैं, है ना। तो अब देख लेते हैं थोड़ा सा मध्य पाषाण काल को भी, हम पूरा पाषाण काल के बारे में और बताएंगे। अभी जो आपके सामने दिख रही स्लाइड पे उसकी चर्चा कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। अब देखिए जो मध्य पाषाण काल है, अगर हम मध्य पाषाण काल की बात करें तो यहाँ का जो मुख्य रूप से व्यक्ति था वो कैसा प्रवृत्ति का था? पशुपालक प्रवृत्ति का था, यानी वो पशुओं को पालने लगा था, पशुपालक प्रवृत्ति का था। क्योंकि हमें इस काल के बारे में सर्वप्रथम जानकारी देने वाले व्यक्ति थे सी एल कार्लाइल, और ये 1867 पे हमें जानकारी दिए हैं। 1867 में सी एल कार्लाइल ने दोस्तों बिंद क्षेत्र में ही उपकरणों की खोज की है, है ना। इसलिए इनका भी नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस काल का मानव अब शिकार तो करता ही था, साथ ही मछली पकड़कर खाद्य वस्तुओं का संग्रह करते हुए अपना जीवन यापन करता था।
अगर हम मध्य पाषाण काल में पशुपालन के, के साक्ष्यों की बात करें तो मध्य प्रदेश का आदमगढ़ और राजस्थान का बागौर, दो जगह यहाँ नोट कर लीजिएगा कि मध्य प्रदेश का आदमगढ़ और राजस्थान का बागौर, ये दो ऐसे जगह हैं जहाँ से हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, है ना। इस काल में क्या था, छोटी औजारों का प्रयोग किया जाता था, तो इस काल को आप एक नाम से और जानते हैं, माइक्रोलिथिक काल के नाम से जानेंगे। तो माइक्रोलिथिक काल के नाम से जाना जाता है, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नवपाषाण काल की, है ना। नवपाषाण काल, नियोलिथिक एज। तो जो नवपाषाण काल है तो बताया गया कि 1842 ईस्वी में, कब से, 1842 ईस्वी में कर्नाटक के लिंग सुगूर नामक एक जगह से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और 1860 में चलकर उत्तर प्रदेश की जो टोंस नदी घाटी है वहां से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और सबसे पहले तो इस काल के बारे में बताया गया कि जो पाकिस्तान है आपका, पाकिस्तान प्रांत की एक जगह है मेहरगढ़, तो मेहरगढ़ से कृषि का आविष्कार माना गया कि कृषि के जो प्राचीनतम साक्ष्य हैं वो आपके मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। लेकिन अगर अपने यहाँ बात करें तो इलाहाबाद या एक जगह है वहाँ कोल्डिहवा, कोल्डिहवा एकमात्र ऐसा नवपाषाणिक स्थल है जहाँ से आपको चावल के साक्ष्य मिले हैं, है ना। चावल यानी धान के साक्ष्य आपको प्राप्त हुए हैं कोल्डिहवा से। यानी बताया गया कि जो नवपाषाण काल युग के निवासी थे ये कृषक भी हुआ करते थे और कृषक होते थे चूंकि इसलिए खेती भी करते थे, यानी हलों की प्राप्ति हुई आपको, पहिए का आविष्कार भी इसी काल में हुआ, ठीक है। मानव क्या जब खेती करने लगा तो मानव अब स्थायी रूप से निवास भी करने लगा, क्योंकि पहले का मानव घुमंतु प्रवृत्ति का हुआ करता था, अब का मानव स्थायी रूप से निवास भी करने लगा, ठीक है। पशुपालन के रूप में अगर बात करें तो कुत्ता मानव के द्वारा प्रथम पालतू ऐसा जानवर था जिसे मानव ने अप-, आ, मानव ने आश्रय दिया, है ना। इसीलिए एक कहानी भी मिलती है कि जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती थी तो कब्रों में पालतू कुत्ते अपने मालिक के समूह के साथ दफनाए जाते थे, है ना, ऐसा पाया गया है। जैसे भारत में एक जगह चिरांद, ये बिहार पड़ता है, यहाँ से हड्डी के आपको अनेक उपकरण प्राप्त होते हुए दिखाई दिए हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और आपका नवपाषाण काल। तो दोस्तों अब जो मैं आपको नोट डाउन कराऊंगा, आप मेरी बातों को सुनते जाइएगा और नोट डाउन करते जाइएगा। जैसे यहाँ लिखा है पुरा पाषाण काल, तो पुरा पाषाण काल में क्या करना है कि पुरा पाषाण काल में आपको पहला कैटेगराइज करना है कि इसको भी हम तीन भागों में बांटकर पढ़ेंगे, है ना। थामरान साहब ने इसको बांटने का प्रयास किया है, जे जे थामरान। तो पहला है निम्न पुरा पाषाण काल, आप लोग हेडिंग लगा लीजिएगा, निम्न पुरा पाषाण काल। तो निम्न पुरा पाषाण काल के बारे में मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा, उनको आपको नोट डाउन करते हुए चलना है। तो देखिए निम्न पुरा पाषाण काल में क्या आपको नोट डाउन करना है कि सबसे पहले यहाँ किस प्रकार के पत्थरों का उपयोग किया गया। तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि यहाँ निम्न पुरा पाषाण काल में क्वार्टजाइट प्रकार के, है ना, किस प्रकार के, क्वार्टजाइट प्रकार के पत्थरों का प्रयोग किया गया, है ना। और जो औजारों का प्रयोग करता था उस मानव का नाम था होमो इरेक्ट्स। क्या नाम था? होमो इरेक्ट्स। आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा।
और यही वो निम्न पुरा पाषाण काल है जिस काल में आग की खोज होती है। आग की खोज पूछा है कहाँ से होती है, तो आप लोग उसको नोट डाउन कर लीजिए मेरी आवाज़ों को सुनते हुए कि आग की खोज चीन के चाऊ जी कोजियन गुफा से हुई है। कहाँ से हुई है? चीन के चाऊ जी कोजियन नामक गुफा से आग की खोज हुई है, ठीक है। और इस यही, यही वो काल है जब आरंभिक आपको औजार जो हैं उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले और बेलन नदी घाटी से भी दोस्तों प्राप्त हुए हैं। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो आप लोगों को पता है कि मध्य प्रदेश में भोपाल के पास या अब्दुल्लागंज रायसेन, जो रायसेन जिला है आपका, वहाँ भीमबेटका गुफा है। तो भीमबेटका गुफा से बहुत सारे शैलाश्रय की प्राप्ति हुई है, बहुत सारे शैलचित्र पाए गए हैं, है ना। और जो आपका मध्य नर्मदा घाटी का हथनौरा यानी होशंगाबाद जगह है, होशंगाबाद जगह से मानव की खोपड़ी या भारत का एकमात्र मानव जीवाश्म की प्राप्ति हुई है आपको निम्न पुरा पाषाण काल से। दोस्तों ये रही बातें आपकी निम्न पुरा पाषाण काल से। फिर पुरा पाषाण काल का एक अगला टाइप होगा, उसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, मध्य पुरा पाषाण काल। क्या आप लोग नोट डाउन करेंगे? मध्य पुरा पाषाण काल। दोस्तों जब हम आपसे ऐप में मिलेंगे तो ढेर सारे आपको एमसीक्यूज भी कराएंगे। आप हमारे कोर्स को परचेज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए, वहाँ लिखा है सोशल साइंस वर्ग दो मेंस की लिंक है, उसको आप लोग क्लिक करिए, हमारा Rewa Institute का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और हमारे कोर्स को अगर आप परचेस करते हैं तो ऐप के माध्यम से मित्रों हम आपसे लाइव बातें करेंगे, ढेर सारा आपको गाइडेंस प्रदान करने का कोशिश करेंगे, है ना, और आपको बताएंगे कि कैसे किसी एग्जाम के लिए अच्छी खासी रणनीति हो सकती है, क्योंकि अभी आपके पास समय है। समय की गंभीरता और समय के महत्व को समझिए, है ना, क्योंकि फिर अगर समय बीत गया तो एक बार समय निकल जाने के बाद वो दोबारा लौट कर नहीं आता। और एक लाइन कहूँगा कि अवसर बार बार दरवाजे नहीं खटखटाते हैं, इसलिए अभी आपके पास एक सुनहरा अवसर है, इस अवसर को बना लीजिए, अच्छा खासा अवसर बना लीजिए, है ना। अपने आप को लगा दीजिए एक बार पढ़ाई में और सिलेक्शन ले लीजिए, क्योंकि अभी समय है। फिर जब नोटिफिकेशन आ जाता है तो लोग लगते हैं और ये मेंस इतना आसान नहीं होने वाला है, है ना। मध्य प्रदेश में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो लगातार दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं, है ना। तो चलिए मध्यपुरा पाषाण काल को लो, आप लोग नोट डाउन करिएगा। तो मध्यपुरा पाषाण काल में देखिए, जैसे मैंने बताया कि अभी जो आपका निम्न पुरा पाषाण काल था, पहली बात तो पत्थर, वहाँ क्वार्टजाइट प्रयोग किए जाते थे। अब मध्यपुरा पाषाण काल आते आते जो पत्थरों की उपयोगिता हुई वो थोड़ा सा बढ़ने लगी, और जो यहाँ पत्थर प्रयोग किए जाते थे अब वो थोड़ा सा छोटे, है ना, यानी पहले के बनावट में अब थोड़ा छोटे प्रकार के पत्थर प्रयोग किए जाने लगे। और जो उनका नाम था, जैसे जैस्पर का प्रयोग किया गया, क्या नाम है ना, नंबर एक पत्थर का जैस्पर, जैसे चर्ट का प्रयोग किया गया, जैसे फ्लिंट का प्रयोग किया गया, है ना।
यानी ऐसे ढेर सारे पत्थर प्रयोग किए जाने लगे और अलग-अलग पत्थरों के प्रधानता के कारण इस काल को हम फलक संस्कृति के नाम से भी जानते हैं। आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि मध्य पुरा पाषाण काल को फलक संस्कृति की संज्ञा दी जा दी गई है, ठीक है, क्योंकि फलक एक प्रकार का औजार ही होता है जिसे तोड़कर भी पत्थर बनाया जाता है। तो ये आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये आपका रहा मध्य पुरा पाषाण काल। फिर इसी में आपको एक और नोट डाउन करना है, पूरा पाषाण काल का तीसरा टाइप है उच्च पुरा पाषाण काल। उच्च पुरा पाषाण काल जब आया मित्रों, तो उच्च पुरा पाषाण काल का मानव अब थोड़ा सा होमोसेपियंस प्रकार का होने लगा, थोड़ा सा बुद्धि का विकास हो चुका था, है ना। तो चलिए उच्च पुरा पाषाण काल में देखिए क्या होता था कि अब यहाँ जो उपकरण बनते थे वो उपकरण ब्लेड नुमा बनने लगे, यानी काफी पतले बनने लगे, नुकीले बनने लगे, धारयुक्त होते थे, है ना। और जो उपकरण होते थे तो इनके उपकरण की विशेषता ये भी होती थी कि एकदम चकमक प्रकार के उपकरण बनाए जाते थे, है ना। यानी पत्थरों को बढ़िया से किसी दूसरे पत्थर पर रगड़ा जाता था, उनको धार दी जाती थी, थोड़ा चमकदार बनाया जाता था, ठीक है। तो ये रहा आपका उच्च पुरा पाषाण काल। तो उच्च पुरा पाषाण काल से आप लोग ये नोट डाउन कर लीजिएगा। तीन चार और क्वेश्चन मैं आपसे बोलता हूँ जो एग्जाम में लगातार आते हैं, उनको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो तांबे के प्रयोग का साक्ष्य है वह मद्रास से सर्वप्रथम लगभग 5000 ईसा पूर्व प्राप्त होता है, ठीक है, नंबर एक। और आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो हड़प्पा है, हड़प्पा ये एक प्रकार की कांस्य संस्कृति है, है ना, जो ताम्र युगीन संस्कृति के बाद आती है, क्योंकि मानव के द्वारा उपयोग में पहली लाई गई धातु तांबा थी, लेकिन कांसे के प्रयोग के कारण हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी बोला गया है, ठीक है। तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। फिर एक है आपका इमाम गांव। इमाम गांव से भी ध्यान रखिएगा कि जो मातृदेवी है, मातृदेवी की बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रतिमाएं मिली हैं, क्योंकि ढेर सारा हड़प्पा स्थल जैसे आप लोग सुने होंगे, उनका मैं नाम बताता हूँ, आप लोग चेक भी करते जाइएगा कि यहाँ से क्या क्या प्राप्त हुआ है। जैसे आपका गुम्फ कराल हो गया, वहाँ से आप लोग लोग देख लीजिएगा। मेहरगढ़ कृषि के लिए बहुत अच्छी जगह है। कालीबंगा आपका जब आगे पढ़ाएंगे तो बताएंगे। इलाहाबाद का कोल्डिहवा है, भीमबेटका है, आदमगढ़ है आपका, है ना, सिंहभूमि है आपका। तो ढेर सारे स्थल हैं। साउथ में अगर हम बात करें तो आपका मास्की है, है ना, मास्की बौद्ध स्तूपों के लिए भी वैसे जा, जाना जाता है, है ना। मास्की या गुर्जरा अभिलेख भी आप लोग नाम सुने होंगे, ठीक है। तो मतलब ढेर सारी जगहें हैं जहां से अलग-अलग प्रकार के साक्ष्यों की प्राप्ति हुई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर थोड़ा सा हम कृषि के बारे में बात करें कि कृषि और औजारों का किस प्रकार आविष्कार हुआ, तो कृषि का आविष्कार तो आपको बता ही दिया हूं कि नवपाषाण काल में हुआ। और औजार की बात करें तो तांबे के औजारों का प्रयोग किया जाता था, क्योंकि तांबे का जो प्रथम औजार है कुल्हाड़ी, ये आपको अतिरम पक्कम नामक जगह से क्या होती है, प्राप्त होती है। इस कारण इसे प्रथम औजार बोला जाता है। अगर प्रथम फसल पूछा जाए कि मानव के द्वारा उगाई गई पहली फसल कौन सी थी, तो ये थी वीट एंड बार्ले यानी गेहूं और जौ। साक्ष्य यानी एविडेंस कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो मेहरगढ़ यानी पश्चिमी बलूचिस्तान से प्राप्त हुए हैं। आपको पाकिस्तान प्रांत का की जगह है, है ना। अन्य फसलों में आप लोग ध्यान रखिएगा कि चावल आपको प्राप्त हुआ है कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश से चावल की प्राप्ति हुई है। ठीक है, तो आप लोग नोट डाउन इनको जरूर कर लीजिएगा। अब जैसे लिखा है बर्तनों के आधार पर प्राचीन संस्कृतियां या पूर्व हड़प्पा स्थल, तो देखिए अगर हम संस्कृत की बात करें कि किस प्रकार की संस्कृत में किस प्रकार के बर्तन बनाए जाते थे और उन बर्तनों का कलर क्या होता था, है ना। एक तरफ आप लोग संस्कृत नोट डाउन कर लीजिएगा और एक तरफ आप लोग बर्तन। तो चलिए देखिए, जैसे पहली संस्कृति है मालवा संस्कृति। तो मालवा संस्कृति में काला तथा लाल प्रकार के जो बर्तन होते हैं उनका प्रयोग किया गया। अगर हम बुर्ज होम संस्कृति में बात करें तो यहाँ धूसर यानी ग्रे कलर की चीज़ों का प्रयोग किया गया। अगर हम जोखे की बात करें, जोखे संस्कृति में रेड कलर यानी लाल कलर का प्रयोग किया गया। दक्षिणी नवपाषाण काल में चमकीला धूसर का प्रयोग किया गया यानी ब्राइट ग्रे का प्रयोग किया गया। और पूर्वी नवपाषाण काल में बात करें तो भूरा लाल का प्रयोग किया गया, ब्राउन रेड का प्रयोग किया गया। जोरवे संस्कृति है तो जोरवे संस्कृति में आपका ताम, यह एक ताम्रपाषाणिक संस्कृति है और इनाम गांव से बस्ती के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं जोरवे संस्कृति में। तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं लगातार, है ना। जैसे मध्य प्रदेश में एक व्यक्ति का नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, विष्णु श्रीधर वाकणकर, है ना, भीमबेटका के खोजकर्ता थे विष्णु श्रीधर वाकणकर। यह भीमबेटका वही जगह है जिसे जुलाई 2003 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में भी घोषित किया जा चुका है। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए और इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। <clears throat> फिर आप लोग नोट, नोट लगा के लिख लीजिएगा कि भारतीय नागरिक सेवा के अधिकारी रिजले प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने प्रथम बार वैज्ञानिक आधार पर भारत की जनसंख्या का प्रजाति विभेदीकरण किया, है ना। भारतीय, आपने सुना होगा जो भारतीय जनसंख्या की प्रजाति, जैसे आपने मंगोलियाइड प्रकार सुना होगा, है ना, अलग अलग प्रकारों का नाम सुना होगा, निग्रो सुना होगा। तो रिजले ऐसे प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने प्रजाति के आधार पर बताया, इनका विभेदीकरण किया, है ना। तो ये भी आप लोग नोट लगा के नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। तो ये आपका जो दूसरा अध्याय था दोस्तों, है ना, आदिमानव काल बोलिए इसे आप, या इसे आप प्रागैतिहास काल बोलिए, या इसे आप पाषाण काल बोलिए। फिर इस पाषाण काल के बाद आता है धातु काल। तो धातुओं में क्या था कि धातुओं में जो काल आता है तो धातुओं में आपका आता है ताम्रयुग, यानी मानव के द्वारा उपयोग में लाई गई पहली धातु ताम्रयुग। फिर आपका आता है कांस्य युग, है ना, सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता है। फिर आता है आपका लौह युग, है ना, तो लोहे को श्याम अयस्क के नाम से भी जाना गया है। नोट डाउन कर लीजिएगा कि लोहे को श्याम अयस्क के नाम से भी जाना गया है।
ठीक है, तो ये आपका आदिमानव की कहानी थी कि किस प्रकार से आदिमानव जंगलों में भटक कर रह, जंगलों में भटकते हुए रहता था और कैसे कैसे धीरे धीरे जीवन यापन करते करते एक संस्कृति से, आदिमानव की संस्कृति से एक सभ्यता का विकास हो जाता है, यानी संस्कृत से सभ्यता तक का सफ़र किस प्रकार से स्टार्ट हो जाता है। तो आज की क्लास में मैंने वही बताने का प्रयास आप लोगों को किया है कि किस प्रकार से आदिमानव की जीवन शैली रही होगी, है ना, ये आदिमानव किस प्रकार से रहा होगा। तो वही बातें मैं आप लोगों से किया हूँ। इस वीडियो को आप कम से कम दो बार देखिए, तभी आपको बहुत सारी चीज़ें दोस्तों समझ में आएगी, है ना। चालीस हज़ार वर्ष समझ लीजिए आप कितना होता है, तब तक आदिमानव आ चुके थे, है ना। तब बहुत ज़्यादा लंबा समय है, इसलिए आप लोग ज़रूर पढ़िए, है ना। अगर आदिमानव की खोज की बात करें तो 1856 में खोज वगैरह हुई थी, लेकिन ये रहस्य उनका क्या था, बरकरार रहा आया। आगे चलकर बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोगों ने जब अपनी सभ्यताओं की खोज की तो बताया कि लगभग 4 लाख पहले भी आदिमानव धरती पर पाए गए थे, धरती पर विकसित थे, है ना। किस प्रकार से ये भोजन संग्रहण को लेकर जानवरों के खाल वगैरह वो करते थे, जानवरों खाल से कपड़े भी बनाते थे, है ना। और अगर कभी-कभी आता है कि आदिमानव जो है इनके विलुप्त होने की क्या संभावित कारण रहे होंगे, तो देखिए अगर संभावित कारणों की मैं चर्चा करूं तो पहला तो होगा, हो जाएगा कि जैसे आपका हिमयुग, यानी जो युगों में परिवर्तन आपने देखा कि हिमयुग के दौरान जब पृथ्वी में परिवर्तन का दौर चला तो जान, जानवर जो रहते थे, पौधे रहते थे या खाद्य स्रोत रहते थे, उन पर काफ़ी अत्यधिक दबाव पड़ा, है ना। और उस बदलाव के कारण जो था आदिमानव अपना सामंजस्य नहीं बैठा पाया और सामंजस्य न बैठा पाने के कारण यह धीरे धीरे खत्म हो गया, है ना। जैसे आप देख रहे हैं कि जैसे डायनासोर एकाएक इस धरती से क्या हो गया, विलुप्त हो गया, तो इस प्रकार से आदिमानव भी विलुप्त हो गए होंगे, या आदिमानव की संख्या हजारों से अधिक नहीं रही होगी, है ना। होमोसेपियंस की तुलना में पाँच से पंद्रह व्यक्तियों के समूह में ये लोग रहते थे। छोटी आबादी होने की वजह से अनुवांशिक अस्थिर रहे होंगे, एक वजह यह भी हो सकती है, है ना। तो अब फिर आगे चलकर क्या है, अफ्रीका में सभ्यताओं ने जन्म ले लिया, तो धीरे धीरे अब क्या है कि आदिमानव में धीरे धीरे बदलाव भी आ गया। तो इस प्रकार से आदिमानव धीरे धीरे क्या हो गए, विलुप्त हो गए, है ना। क्योंकि वैज्ञानिकों ने अपने शोध में भी निष्कर्ष दिया है इनके विलुप्तीकरण की क्या वजह रही होगी, है ना। तो उन्होंने जो सबसे महत्वपूर्ण वजह दिया है वह था परिवर्तन, कि आदिमानव परिवर्तन को भांप नहीं सके, खतरों को भांप नहीं सके और धीरे धीरे क्या होते गए, विलुप्त हो, होते गए, क्योंकि पृथ्वी की जलवायु लगातार क्या होती रही, बदलती रही, है ना। तो जलवायु में परिवर्तन के कारण तो वैसे भी बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन आ जाता है, तो कुछ इसी प्रकार से आदिमानव में भी परिवर्तन आया होगा। तो ठीक है मित्रों, तो आज के लिए मैं यही यहीं से स्टॉप करूंगा इन चीज़ों को। तब तक आप लोग इन सब इन चीज़ों को देखिए, है ना, इन चीज़ों को पढ़िए। अगर आपको वीडियो समझ में आती है तो अपने मित्रों दोस्तों तक भी शेयर करिए, है ना, क्योंकि अपने मित्रों दोस्तों तक शेयर करेंगे तो मध्य प्रदेश के किसी भी कोने या दूर दराज में रहने वाले बच्चे जो किसी भी कारण से अभाव से, है ना, चीज़ों को नहीं पढ़ पाते हैं, वो हमारी वीडियो देखें और वीडियो देखने के बाद उनको शॉर्ट फॉर्म में नोट भी करते रहें। अगर वो नोट करते जाएंगे तो यकीन मानिए इतिहास के क्वेश्चन अब आपकी गलत होने की संभावना बहुत ही कम कर दूंगा मैं, बहुत ही कम संभावना रहेगी कि आप इतिहास से संबंधित क्वेश्चनों को गलत करिए, है ना। तो <coughs> सपोर्ट बनाए रखें मित्रों, और हर उस ज़रूरतमंद छात्र तक हमारी क्लास के लिंक को ज़रूर शेयर करें, है ना। आनंद उठाएं, ऐसी चीज़ें बहुत कम मात्रा में प्राप्त हो पाती हैं, है ना। तो चलिए आज के लिए यहीं तक स्टॉप करते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को जुड़ने के लिए। मिलते हैं कल फिर अगले अपनी अगली क्लास में, तब बात करेंगे मानव के सभ्यताओं के बारे में। तब तक आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि संस्कृति और सभ्यता में क्या अंतर होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।